नमस्कार दोस्तों, bhartiya dak में ग्रामीण डाक सेवक के पदों पे जो भर्ती चल रही है उसमें प्राय प्राय सभी ने फॉर्म फिल कर दिया है, कुछ बच्चों को छोड़ करके, और सभी के मन में कुछ कुछ सवाल हैं। सवाल जैसे कि ये है दोस्तों, सबसे पहला नंबर में कि इसका मेरिट कैसे बनता है। मैंने इससे पहले भी अप्लाई किया, मेरे से कम परसेंट वालों को हो गया, मेरा नहीं हुआ। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है कि सीट क्या पहले से बुक हो जाती है, और बहुत सारे कैंडिडेट हो या फिर बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि पैसे दे करके सीट खरीद लिया जाता है, जिस वजह से कटअप हाई दिखाता है लेकिन कम रहता है और हम लोगों का नहीं होता। ठीक है दोस्तों, साथ ही साथ आप लोगों को पांच सेफ जोन और पांच अनसेफ जोन, यानी कि पांच ऐसे राज्य के नाम बताने वाला हूं जहां पे कटअप कम जाती है और पांच ऐसे राज्य के नाम बताने वाला हूं जहां पे कटअप हाई जाती है। ये जो भर्ती की बात कर रहा हूं, चालीस हजार आठ सौ नवासी वाली पद नहीं बात कर रहा हूं मैं, बारह हजार आठ सौ नौ, बारह हजार आठ सौ अट्ठाईस पद वाली भर्ती के बारे में बात कर रहा हूँ। चालीस हजार आठ सौ नवासी पद पे अब चार साइकिल का तो सब कुछ हो, डीवी फर्स्ट डीवी चल रहा है, लेकिन उसमें आ, फिफ्थ लिस्ट के वेट कर रहे हैं, तो फिफ्थ लिस्ट से अपडेट मैं जल्द ही आप लोगों को दे दूंगा। लेकिन अभी मैं आप लोगों को कटअप थोड़ी लेट में बताऊंगा, ये अनसेफ जोन सेफ जोन के साथ में बताऊंगा। सबसे पहले इसमें मेरिट कैसे बनता है और साथ ही साथ साठ से सत्तर परसेंट कैंडिडेट रिजेक्ट क्यों हो जाएंगे इस भर्ती में, ये भी आप लोगों को बताने वाला हूं। ठीक है, तो सबसे पहले मेरिट की बात करते हैं। तो मेरिट कैसे बनता है, तो मेरिट के बारे में बता दूं दोस्तों, मेरिट आपका परसेंट से तो बनता है, परसेंट से तो बनता है, साथ ही साथ आपका इसमें एक और होता है डीओबी। डीओबी खेल करता है। मान लीजिए एक कैंडिडेट का पंचानवे परसेंट है, डीओबी उन्नीस सौ अंठानवे है, ठीक है, दूसरा का पंचानवे परसेंट है और उन्नीस सौ निन्यानवे है, तो स्वाभाविक से बात है अंठानवे वाला लेगा, निन्यानवे वाला नहीं लेगा। ये नियम है, ज्यादा डेट ऑफ बर्थ वालों को फर्स्ट प्राथमिकता है। एक और चीज इसमें वो करता है, वो है दोस्तों आपका पोस्ट प्रेफरेंस। पोस्ट प्रेफरेंस कैसे डिपेंड करता है आप लोगों को बता दूं। मान लीजिए ये सर्कल है, ठीक है, यहां से पूरा डिवीजन है, ठीक है, अब ये डिवीजन से पोस्ट ऑफिस है, ठीक है, हर से पोस्ट ऑफिस है, पोस्ट ऑफिस है। तो देखिए ये पोस्ट ऑफिस में कभी-कभी क्या है, ये गांव इलाका है, ये सिटी इलाका है, ये भी सिटी इलाका है। तो गांव इलाका का नाम में ज़्यादा कैंडिडेट को पता नहीं रहता, क्योंकि देखिए ये बाहर सिटी इलाका, सिटी का नाम तो सभी बाहर स्टेट वालों को भी पता रहता, तो ज़्यादातर सभी अदर स्टेट वाला हो या सभी लोग सिटी की तरफ ज़्यादा भागते हैं। तो ये गांव में स्वाभाविक सी बात कटअप कम जाती है और यहाँ पे ज़्यादा जाती है। हर जगह की यही नियम है दोस्तों। और इस प्रकार अगर आप पोस्ट प्रेफरेंस नहीं करते हैं तो आपका चयन होने का चांस कम रहता है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं तो अपना एसटी से फॉर्म तो अप्लाई कर ही रहे हो, साथ ही साथ आप जनरल से फॉर्म अप्लाई करो, यही मेरा मानना है। ठीक है, इससे क्या है आपका चयन होने का चांस ज़्यादा रहेगा। एक चीज़ और बता दूं, 60 से 70 परसेंट कैंडिडेट रिजेक्ट क्यों हो जाएँगे, ये मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। 60 से 70 परसेंट वाले कैंडिडेट रिजेक्ट हो जाएँगे। और रिजेक्ट क्यों होंगे, उसमें से बहुत सारे जो 2005 या 2006 डीओबी वाले हैं, ये लोगों का 18 प्लस नहीं हुआ है, जिसके वजह से ये लोग रिजेक्ट हो जाएँगे। ठीक है दोस्तों, ये सभी के सभी कोरोना काल में पास आउट है, जिनके वजह से इनका परसेंट हाई आया है और ये लोग रिजेक्ट हो जाएँगे। दूसरी बात, इनका नाम मिस्टेक है, ठीक है, नाम तो सुधर जाएगा, उसमें फॉर्म अभी जो इसमें सुधार कार्य के लिए दो दिन का एक्टिवेशन होगा उसमें सुधर जाएगा, लेकिन ये बच्चे बोर्ड में, ठीक है, बोर्ड में फॉर्म फिल करने में बोर्ड में नाम गलत कर रहे हैं, पासिंग ईयर में नाम गलत कर रहे हैं, बहुत सारे बच्चे मुझे कॉल कर रहे हैं, ठीक है, परसेंट डालने में गलत कर रहे हैं, परसेंट नहीं वही सब्जेक्ट का मार्क्स डालने में गलत कर रहे हैं। तो ये सभी चीज मैं आप लोगों को बता दूँ, ये बारीकी है और ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम देखते हैं दोस्तों, और इसमें अगर आपने गलती कर रहे हैं ना तो आप रिजेक्ट है, मैं सीधा बोल रहा हूं दोस्तों, ये सुधरेगा भी नहीं, ठीक है। लास्ट टाइम भी हुआ था, सुधरा नहीं, सिर्फ नाम, पापा का नाम, एड्रेस, यही सब सुधरता है, मैं पहले ही बता दे रहा हूं दोस्तों। तो बार बार मैं यही बोलता हूं कि फॉर्म आप भरते टाइम बहुत ही सावधानी से भरो। देखिए किस किस कारण किससे रिजेक्ट हुए, डीओबी और बोर्ड, पासिंग ईयर, ये मार्क्स, ये सबसे। और ज़्यादातर कोरोना वाले बच्चे, मैं हर बार बोलता हूँ रिजेक्ट होंगे इस भर्ती में, क्योंकि उनका डीओबी अभी 18 साल या उनका उम्र 18 साल नहीं हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं, सीट पहले से बुक, पैसे दो नौकरी लो। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट किस लिए है मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, क्योंकि ज़्यादातर फेक फेक फैला हुआ है और वो लोग बोल दे रहे हैं कि पैसा दो रिजेक्ट, पैसा दो आपका करा देंगे साठ परसेंट सत्तर परसेंट। मैं आप लोगों को साफ साफ बोल रहा हूँ, एक रुपया मत देना किसी को, क्योंकि ये सब झूठ बातें हैं। दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, पैसा से कुछ नहीं होने वाला, ये सब ऑनलाइन प्रक्रिया है दोस्तों, ऑनलाइन मेरिट आएगा, ठीक है। और ऐसा नहीं है साठ सत्तर परसेंट वालों का नहीं होता, आप रिजल्ट जा करके खोल के देख सकते हैं, चाहे यूपी हो चाहे नॉर्थ ईस्ट हो, हर जगह पे हुआ है। वेस्ट बंगाल, असम में भी हुआ है, वेस्ट बंगाल में तो ईडब्ल्यूएस का सबसे कम कटअप गया है। तो आप लोगों को मैं बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों, किसी को एक रुपया देना नहीं। अभी लास्ट टाइम बिहार साइड कई बहुत सारे बच्चे पकड़ाए गए हैं, जेल हुआ है ग्यारह पंद्रह बच्चों को। तो ऐसा अगर आप सर्टिफिकेट में फर्जीवाड़ा करते हैं तो आपका सर्टिफिकेट आप जिस बोर्ड से पास आउट हुए रहते हैं ना, वहाँ वेरिफिकेशन के लिए भेजते हैं, तो उसमें आप पकड़े जाएंगे। तो सीधा सीधा मेरा बात है। और इस बार तो डायरेक्ट डिजी लॉकर से वेरीफाई कर रहे हैं। तो डिजी लॉकर क्या करता है, आपका रोल नंबर डाल दिया, आपका आपका रोल नंबर डाल दिया और कुछ एक आपका आधार कार्ड से तो ऑलरेडी डिजी लॉकर लॉगिन रहता है, तुरंत आप पकड़े जाएंगे दोस्तों, और वो फेचिंग करता है तुरंत वहाँ। तो अगर आपका उसमें अगर नंबर दूसरा रहेगा, आप जाली सर्टिफिकेट रखे रहेंगे उसमें दूसरा रहेगा, आप सीधा जेल जाएंगे। तो ऐसा मत कीजिए, पैसा कोई भी मांगता है तो उसको खींच के मारो, पैसा किसी को ना दो। और ये जो भर्ती है ना दोस्तों, वो पूरी तरीके से फेयर है, ठीक है। आप जाइए, अपना फॉर्म फिल कर दीजिए पूरी तरीके से। दिल्ली से यहाँ पे मेरिट निकलेगा, मेरिट पूरा एकदम परसेंट बेसिस और आपका डेट ऑफ बर्थ बेसिस रहेगा। आपका डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा है और परसेंट दो कैंडिडेट का सेम है, तो ज़्यादा डेट ऑफ बर्थ वालों का प्राथमिकता है, ठीक है। इस प्रकार से इसका मेरिट है दोस्तों। तो घबराइए नहीं और किसी को भी एक रुपया देने की जरूरत नहीं है। एक चीज़ और बता दूं, पांच सेफ राज्य और पांच अनसेफ राज्य। तो पांच अनसेफ राज्य में ना दोस्तों, सबसे पहले सबसे हाई कटअप हरियाणा, ठीक है। यहाँ तो दोस्तों सौ से नीचे बात ही मत करो, ठीक है। दूसरा पंजाब, यहाँ भी। तीसरा है बिहार, बिहार में अंठानवे निन्यानवे जाएगा, उससे कम नहीं जाएगा, ठीक है। बिहार, दिल्ली, यूपी के कुछ जगह। इस बार इस बार हिमाचल तरफ कटअप थोड़ा हाई जाने वाला है, राजस्थान में हाई जाने वाला है, क्योंकि राजस्थान में दोस्तों इस बार पूरा हरियाणा वाले बच्चे अप्लाई कर रहे हैं। सबसे सेफ जोन में छगा यानी कि छत्तीसगढ़, ठीक है, यूपी का कुछ जोन, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट, गुजरात, महाराष्ट्र, ये सभी जोन है ना दोस्तों, ये सभी सर्कल है। यहाँ पे आप लोगों का कटअप कम देखने को मिलेगा और जो मैंने पहले बताया वहाँ पे कटअप आपका ज़्यादा देखने को मिलेगा। ये आप लोगों को मैं बार बार बोल रहा हूँ, फॉर्म भरने के टाइम थोड़ा ध्यान दे दो, थोड़ा डिटेल से फॉर्म भर फिल करो। और ऐसा नहीं है कि आपका पचास परसेंट, चालीस परसेंट, सत्तर परसेंट है तो आप फॉर्म फिल मत करो, आप फॉर्म फिल करो। पैंतालीस परसेंट में भी ओबीसी कैंडिडेट का चयन हुआ था, आप सभी को बता दूं। तो ये मत सोचिए कि हमारा कम परसेंट है तो हमारा नहीं होगा, आप फॉर्म फिल तो करो यार, क्या पता लक साथ दे और आपका हो जाए। मैं इसीलिए बोलता हूं कि हमेशा फॉर्म फिल करो, एक रुपया लग नहीं रहा है फॉर्म, मोबाइल से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, या फिर जन, जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट का सौ रुपये लग रहा है, मोबाइल से फॉर्म फिल कीजिए। आपका जो कंप्यूटर सेंटर वाला है वहाँ मत जाइए, कंप्यूटर सेंटर वाले क्या करते हैं, स्पीड में फॉर्म फिल करते हैं, जिसके वजह से आपका फॉर्म रिजेक्ट होने का चांस रहता है। उन लोग नाम वाम गलत डाल देते हैं जल्दी जल्दी फिल करने में, आपको एक तीस सेकंड में चेक करा देगा, ऊपर से नीचे स्क्रॉल कर देगा, आपको कैसे पकड़ पाओगे यार। इसके लिए मैं बोलता हूँ कि फॉर्म भरने के टाइम आप सावधानी रखें दोस्तों। और एक चीज़ और कीजिए, आप वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, मोर अपडेट के लिए आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है। साथ ही साथ चैनल में पहली बार आए हैं तो डेली नई नई गवर्नमेंट जॉब के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।